आरोपी हैं वो अलग अलग जगाहों पर बैठाएंगा है आप तस्वीर देखें यह वो हिंसा के आरोपी है जो यहाँ पर मौझूद है आप देखें अब तक 137 लोगों के गिरफतारी हो चुकी है अभी यहाँ पर 19 आरोपी यहाँ पर बैठे हुए है यह तस्वीर आप दे फिरिवर पर 19 अबस्द हरा आपी ते आप तक 132 आप देखें जलिवर निक्ती कर देखेंगें चाहिए जीवर दोट्वन्हें फाष्जिए अज्स और ना जैशना है ना जया रखी जो आप देखेंगे हैं नपने अज़ना है जो यहाँ पर आप आप देखेंगा उतकी है कि यहां पर बैठे हुए हैं तस्वीर आप देख सकते हैं यह अलग अलग जो आरोपी हैं उनको पठा गया है कि यहां पर आप देख सकते हैं जो आरोपी हैं वो यहां पर मौजोग है जो कि यहां अब यहां उनको रखा गया है यहां से कोर्ट में पेश किया जाएगा आपको बता दे कि इस सोंवार को भड़की हिंसा के बाद इस्थिती बहुत भयानक देखी गई थी नूमे और अब अलगातार गिरफतारिया हो रही है हिरासत हो रही है और यहां नूथाने में इन लोगों को रखा गया है आप देखे अब तक 137 लोगों की गिरफतारी हो चुकी है अभी यहां पर 19 आरोपी यहां पर बैठे हुए हैं यह तस्वीर आप देखिए यहां नूह की तस्वीर यहां पर देख सकते हैं आप आई यह दर असल 123 किया कहना चाहिए तो क्यों आप रहे हैं कि इस लिए है कि आप में कि चाहिए तो करेंगे कि आप पर नहीं है गये हैं जी उसोत इसोत उठाए गये हैं जी हम को या रफ नहीं जो आरोपी है वो यहांपर मौजूद है आप बताइए आप इस्टा में शामिल से क्यों आप रहे हैं तो आप देख सकते हैं यह अलग अलग जो आरोपी हैं उनको पठा गया है अब लगातार गिरफतारिया हो रही हैं तो आप देख सकते हैं जो आरोपी है वो यहांपर मौजूद है जो कि यहां अब यहां उनको रखा गया है यहां से कोर्ट में पेश किया जाएगा आपको बता दे कि इस सोंबार को भड़के इंसा के बाद इस्टिती बहुत भयानक देखी गई थी नू में और अब लगातार गिरफतारिया हो रही है हिरासत हो रही है और यहां नू ठाने में इन लोगों को रखा गया है आरोपी है वो अलग अलग जगाहों पर बैठाए गया है आप तस्वीर देखे यहां नू की तस्वीर यहां पर देख सकते हैं आप वाई ये दर असल 136 फायों है क्या कहना चाहिए कुछ एख कुछ नहीं है? क्यों आपने हमसे जाएक नहीं हम चार बज़से सोटां होसी धे जाख लाए कि दूर। जाने हैं कि जिए ग्रफतर किया गया है जी ओस सोत इसले गये हैं हम और इंदर चल्स फेशरण और यहां पर बैठे हुए हैं तस्वीर आप देख सकते हैं यह अलग अलग जो आरोपी हैं उनको पठा गया है 137 लोग को गिरब्सारी हुई है और उनको पर टिटेंग किया इंसा बेशारिख थे यहां पर देख सकते हैं वो यहां पर मौज़ोग है जो कि यहां अब यहां उनको रखा गया है यहां से कोर्ट में पेश किया जाएगा अब को बता दे कि इस सोंवार को भड़की हिंसा के बाद इस स्थिती बहुत भयानक देखी गए थी नूमे और अब लगातार गिरफ्तारिया हो रही है हिरासत हो रही है और यहां नूठाने में इन लोगों को रखा गया है